Hello दोस्तों नमस्कार, जैसे कि आपका, आप सभी का स्वागत है Radhey sir reasoning YouTube channel पर। RRB PO mains का स्कोर कार्ड आपका आउट हो चुका है 2022 को लेकर, ठीक है। अब इसका पूरी कैलकुलेशन कैसे होगी और आपका रिजल्ट जो आएगा तो आप उससे किस तरह से आप अपनी कैलकुलेशन करते हैं Cut Off को लेकर, ठीक है। तो यहाँ पे एक बार इसको समझ लेते हैं। देखो आप सारे बच्चे समझना, आपका जो Cut Off है, देखो आपका मेंस का जो एग्जाम है कितने मार्क्स का है, 200 मार्क्स का है। इंटरव्यू कितने का है, 100 मार्क्स का है, ठीक है। आपने जो स्कोर कार्ड आप देखोगे तो स्कोर कार्ड पे Cut Off आया 93.13 इस बार का 2022 का कितना, 93.13, ठीक है। ये क्या टोटल वेटेड स्कोर है, टोटल वेटेड स्कोर है। अब टोटल वेटेड स्कोर कैसे निकलता है, जो आपकी रीजनिंग में मार्क्स आए हैं ना उसमें आपका मल्टीप्लाई होगा 1.25 का, मैथ्स में जो आपके मार्क्स आए उसका मल्टीप्लाई होगा 1.25 मार्क्स का, कंप्यूटर में होगा 0.5 मार्क्स का, जीए में होगा 1 मार्क्स का, हिंदी या इंग्लिश आपने जो ऑप्ट किया 1 मार्क्स का। इनका जब कैलकुलेशन करोगे रीजनिंग और क्वांट में 1.5, 1.5 का मल्टीप्लाई होगा, कंप्यूटर में 0.5 का, जीए में 1 और हिंदी इंग्लिश में आप जो भी ऑप्ट किया 1 का, तो उसका जो ऐड करके आएगा वो आपका क्या है, टोटल वेटेड स्कोर है। क्या होगा वो, टोटल वेटेड स्कोर है। आपका जो Cut Off गया है 93.13 गया है, ठीक है। अब total weighted score for example आपका क्या 100 है, फॉर एग्जांपल आपके 100 टोटल वेटेड स्कोर आया, 93.13 आपका Cut Off गया। इसलिए कहते हैं Cut Off से आपका मार्क्स क्या होना चाहिए, ज्यादा होना चाहिए। कैसे होना चाहिए वो बात यहाँ पे समझ में आएगी। देखो कैसे बोला गया है, प्रोसीजर क्या रहता है, 80-20 में आपका सिलेक्शन होगा, 80-20 का रेशियो है सिलेक्शन का। 80-20 मतलब क्या है, 80% 20% किसका लेना है, मेंस का और इंटरव्यूज का। इसमें बोला गया है जो मेंस का क्या है 80 और इंटरव्यू का क्या है आपका 20, 20% लेना है। ऐसा बोला गया है कि 80% लेंगे हम मेंस का और 20% लेंगे हम किसका, इंटरव्यू का। अभी 80-20 किसका है, आउट ऑफ 100 में से है, आउट ऑफ 100 में से है, ठीक। अच्छा जी, बट यहाँ पे क्या है, जो इंटरव्यू है वो 100 मार्क्स का होगा तो उसका तो हमें लेना है 20% जैसा कि बोला है। इंटरव्यू मार्क्स कितना है, 20% लेना है इंटरव्यू का मार्क्स का। तो जैसे इंटरव्यू के कितना है मार्क्स का, 100 मार्क्स का है, तो उसका 20% आप लेंगे, जो भी आपका आया उसका 20% लेंगे, जो भी आपका आया उसका 20% लेंगे, ठीक है। 100 मार्क्स का इंटरव्यू है। मेंस का अगर 100 मार्क्स का होता तो जो भी आपके मार्क्स आ रहे हैं उसका 80% हम लेते, लेकिन ये क्या है 200 मार्क्स का है और उसने कहा है कि 80% मेंस का जो है 80% और इंटरव्यू का 20%, लेकिन किसमें से ये आउट ऑफ 100 में से है। इंटरव्यू में तो कोई दिक्कत है नहीं क्योंकि वो 100 मार्क्स का ही है, तो 100 मार्क्स का तो उसका क्या लेना है 20%, जो भी आपके इंटरव्यू में मार्क्स आ रहे हैं। बट इसका हमें क्या करना है, 40% लेना है, 80% नहीं लेना। क्यों नहीं लेना भाई, आपका ये है आउट ऑफ 100 और मेंस का जो एग्जाम है वो कितने का है, 200 नंबर का। ये आपका जो प्रोसेस है वो क्या आउट ऑफ 100 का है। तो इसमें आप क्या करोगे, सिंपल सी बात है, 80 डिवाइड बाई 200 गुणा क्या कर दिया आपने, 100 कर दिया, गुणा क्या कर दिया, 100 कर दिया। तो इस तरह से आपको यहाँ पे पता चल जाएगा कि मेंस का अगर 200 मार्क्स का है तो हमें 40 परसेंट क्यों लेना है? कि जैसे हमने इसको कैलकुलेट किया तो आपका क्या आ गया 40। तो हमें क्या करना है, जो मेंस में आपके स्कोर आ रहा है उसका 40 परसेंट आप लेके चलेंगे। उसका क्या करेंगे 40 परसेंट। सीधी सीधी कैलकुलेशन क्या आ गई 40 परसेंट, जो कि यहाँ पे क्या करती है, जस्टिफाई करती है कि उसने कहा है कि 80 परसेंट ट्वेंटी परसेंट होंगे मेंस का और इंटरव्यू का आउट ऑफ हंड्रेड। तो लेकिन मेंस का यहाँ पे 200 नंबर का है तो उसका 40 परसेंट लेके चलेंगे। जैसे कि आपके अगर टी डब्ल्यू एस स्कोर, आपका जो टोटल स्कोर है वो अगर सपोज हंड्रेड है तो उसका फोर्टी परसेंट कितना होगा, सीधे सीधा फोर्टी हो जाएगा। तो आपके मेंस का जो काउंट होगा वो कितना होगा, फोर्टी काउंट होगा। समझ में आ रही बात? फॉर एग्जाम्पल अब इसका फोर्टी काउंट होगा। अब इंटरव्यू में आपके जो हंड्रेड में से आपको मार्क्स लाने, सपोज करो हंड्रेड में से आपके आए सिक्सटी मार्क्स, फॉर एग्जाम्पल हंड्रेड में सिक्सटी आए, सेवेंटी आए, एट्टी आए। अगर हंड्रेड में से सपोज करो आपके इंटरव्यू मार्क्स आए कितने, सिक्सटी, मैं ऐसे मान लेता हूँ कि आपके अगर सपोज आए सिक्सटी, तो सिक्सटी का क्या करेंगे ट्वेंटी परसेंट, तो सिक्सटी का आप ट्वेंटी परसेंट लेंगे, तो सिक्सटी का आप ट्वेंटी परसेंट लेंगे, ठीक है, तो आपका कितना आएगा छह दूनी बारह। तो मतलब आपका ये हो जाएगा कि अगर आपके साठ नंबर आए हैं इंटरव्यू में तो आपके प्लस में यहाँ पे क्या जुड़ेंगे, बारह जुड़ेंगे किसके इंटरव्यू के, तो आपका टोटल स्कोर कितना हो जाएगा फिफ्टी टू। तो आपने देखा होगा जब फाइनल ईयर का जो जो फाइनल Cut Off है जो आप सर्च करते हो तो उसमें लिखा होता है मिनिमम क्या है, मैक्सिमम क्या है, है ना। तो वो चीज़ आपको समझ आनी चाहिए। अगर आपके सपोज करो एट्टी मार्क्स आए तो एट्टी का ट्वेंटी परसेंट आप लेंगे तो सोलह नंबर आप जोड़ोगे, ठीक है, तो छप्पन हो जाएगा। तो इस तरह से है, समझ में आ गई बात। तो ये आपका प्रोसेस है पूरा, जहाँ पे टोटल वेटेड स्कोर होता है वो इस तरह से निकलता है, जो कि आपको ऑलरेडी उसमें आपका जो Score Card है उसमें दे रखा होता है। लेकिन ये प्रोसेस आपको थोड़ी समझने वाली है और ये प्रोसेस आपको समझ में आनी चाहिए कि 80 परसेंट और ट्वेंटी एट्टी परसेंट मेंस का, ट्वेंटी परसेंट किसका, इंटरव्यूज का। तो इसको हम फोर्टी परसेंट क्यों लेके चलते हैं मेंस के मार्क्स का, क्यों लेके चलते हैं, क्योंकि ये दो सौ नंबर का है और ये कैलकुलेशन कितनी की है, हंड्रेड में से दे रखी है, तो इसका फोर्टी परसेंट लेते हैं। तो जो भी आपका स्कोर आया है उसका फोर्टी परसेंट ही आगे काउंट होगा। इंटरव्यू में जो आपका स्कोर आएगा उसका ट्वेंटी परसेंट काउंट होगा, तो उसका जो टोटल है वो आपका क्या होगा, Cut Off होगा, वो आपको सॉरी क्या होगा, स्कोर होगा। समझ में आ गई बात? तो thank you so much. And जो पहली बार इस चैनल को देख रहे हैं, Radhey sir reasoning YouTube channel को, वो जरूर सब्सक्राइब करें। डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक है जिसमें अपडेट आता है किसी भी इंफॉर्मेशन को लेकर, उसको आप जरूर ज्वाइन करें, ठीक है। और Radhey Sir Reasoning की जो बुक्स हैं, हर पजल की चैप्टर वाइज प्रैक्टिस बुक, वो अमेज़न पे अवेलेबल है, उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दिया गया। Thank you so much, God bless you, Radhe Radhe.